Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रही है अपनी वर्कशीट नंबर 27, गणित सब्जेक्ट की है बेटा, 29 दिसंबर की है, ठीक है, जो कि सिक्स्थ क्लास के बच्चों के लिए है। और आज बेटा आपका नया चैप्टर जो है स्टार्ट हो गया है, प्रायोगिक ज्यामिति, ठीक है। तो देखो इसमें कैसे है भूमिका। सबसे पहले ये आपको इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि क्या होगा। बच्चों, भूमिका बांधना होता है कि किसी टॉपिक तक पहुंचाने के लिए कुछ ऐसी बातें बोलना जो कि आपके डेली लाइफ से रिलेटेड हो। जैसे बच्चों, आपने ज्यामिति बॉक्स जरूर देखा होगा। ज्यामिति बॉक्स मतलब क्या होता है बेटा? ज्योमेट्री बॉक्स जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो वो आप सभी ने देखा, आपके पास होता भी है। तो जब आप खरीद के लेके आते हो तो बेटा उसमें बहुत सारे आपको स्केल या ये अलग-अलग तरीके के जो है ये दिखते हैं, ठीक है। तो ये होते क्या हैं, इनका क्या यूज होता है? कुछ तो यूज होता होगा तभी आपको ये ज्योमेट्री बॉक्स में मिलते हैं। तो क्या यूज होता है इनका, क्या होते हैं ये, तो ये हम जानेंगे इसमें, ठीक है। तो देखिए, आइए ज्यामिति बॉक्स के उपकरणों के बारे में जानें और उनका प्रयोग करना सीखें, ठीक है। तो देखो यहाँ पर उपकरण क्या है बेटा। देखो सबसे पहले एक तो क्या पाया जाता है वहाँ पर, रूलर, जिसको स्केल भी बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश में आप इसको फूटा भी बोल देते हो, ठीक है। इसका प्रयोग क्या होता है बेटा, रूलर के एक किनारे पर सेंटीमीटर और दूसरे किनारे पर इंचों में चिन्ह होते हैं, ठीक है। तो इसके एक किनारे पर क्या होता है, सेंटीमीटर होती हैं, जैसे कि ये वाली हो गई बेटा, ये सारे क्या हैं, सेंटीमीटर, ठीक है, लिखा भी होता है। और एक साइड पर क्या होते हैं, एक साइड पर इंच होते हैं, इंचेस। ये इतना एक इंच है, ये इतना एक सेंटीमीटर था। तो यहाँ पे देखो कौन सा बड़ा है, इंच बड़ा है, ठीक है, और सेंटीमीटर क्या है, छोटा है, ओके। तो यहाँ पर क्या है, रूलर का प्रयोग हम रेखाखंड खींचने, रेखाखंड मतलब जैसे ये लाइन खींचने के लिए कितने सेंटीमीटर की, कितनी लंबाई की, कितनी इंच की हमें खींचनी है, इसके लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। उसकी लंबाई मापने में भी, और कोई रेखाखंड दिया हुआ है उसकी लंबाई मापनी है तो भी हम इसका प्रयोग करते हैं, ओके। तो आपको पता चला रूलर होता है ज्योमेट्री बॉक्स में, जिसका कार्य क्या होता है, लंबाई रेखाखंड खींचने का और लंबाई को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब बेटा देखो नेक्स्ट, प्रकार, ठीक है। दूसरा हमारा क्या है, प्रकार। प्रकार का तो आप सभी को पता है बेटा क्या यूज होता है। प्रकार के दो सिरे होते हैं, एक सिरा नुकीला होता है, दूसरे सिरे में हमें पेंसिल रखते हैं। तो देखो ये वाला सिरा नुकीला होता है जिसको हम रखकर इस वाले हिस्से को, दूसरे जो सिरा होता है उसको घुमाते हैं चारों तरफ, और क्या बनाते हैं, या तो हम आर्क बनाते हैं इस तरह की, या फिर हम एक सर्कल बनाते हैं, वृत्त बनाते हैं, ठीक है। अब प्रकार का प्रयोग हम चाप, देखो जो मैंने आर्क बोला था बेटा उसको बोलते हैं हिंदी में चाप, चाप खींचने के लिए या फिर वृत्त खींचने में इसका प्रयोग किया जाता है। तो पता चल गया बेटा आपको इसका।
नेक्स्ट हमारा क्या दिया हुआ है? डिवाइडर, ठीक है। अब डिवाइडर क्या होता है? तो देखो बेटा आपने ये भी देखा होगा जिसके दोनों ही सिरे क्या होते हैं? नुकीले होते हैं। डिवाइडर के दो नुकीले नुकीले सिरे होते हैं। इसका प्रयोग लंबाइयों की तुलना करने के लिए होता है। जैसे आपको यहाँ पर कोई दो लंबाई दे दी, ठीक है, उसको मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। पहले यहाँ पर हमने इसके इस एंड पर रखा, इस एंड पर रखा, अब इसी को ही हम दूसरे पर रख कर देखते हैं कि ये इतनी है, ठीक है। तो एकदम एग्जैक्ट ये माप कर दिखाता है बेटा, स्केल से भी ज़्यादा। उसमें हमारे हाथ से निशान लगाने में दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये एकदम एग्जैक्ट माप कर देता है। तो ये हम ऐसे लाइन खींच लेते हैं। डिवाइडर क्या करता है? डिवाइड करवा देता है, ठीक है। अब ने, नेक्स्ट क्या है बेटा? सेट स्क्वायर, ठीक है। सेट स्क्वायर क्या होता है? ये दो होते हैं, ओके। ये दो त्रिभुज त्रिभुजाकार यंत्र होते हैं। ये कैसी शेप के हैं बेटा, किस तरीके की आकृति है इनकी? त्रिभुज के आकार की आकृति है, जिन्हें लंब रेखाओं और समांतर रेखाओं को खींचने में प्रयोग किया जाता है। इनका प्रयोग बेटा किस लिए किया जाता है? लंबी लंबी रेखाएं खींचने में या फिर समांतर जो रेखाएं होती है, जैसे कि ये ऐसे और दूसरी इसके समांतर, इस तरीके की रेखाएं खींचने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा? नेक्स्ट ये आपने देखा होगा चांदा जिसको बोल देते हैं या कोण मापक भी बोल देते हैं, जिसको डी भी बोला जाता है इंग्लिश में, आप इसको ज़्यादातर डी बोलते होंगे, ठीक है। तो ये क्या है? चांदा, ओके, चांद की आकृति का होता है इसलिए इसका नाम चांदा है। यह एक अर्धवृत्ताकार यंत्र है जिस पर जीरो से 180 डिग्री तक भाग चिन्हित होते हैं। तो बेटा देखो इस पर क्या होते हैं, जीरो से देखो ये रहा जीरो और दोनों साइड पर स्टार्ट होता है जीरो से, इधर भी है और इधर भी है। जीरो से ये 180 तक जाएगा और इधर से देखोगे तो इधर से भी जीरो से 180 तक आता है, ठीक है। और हमारा अगर हम इसको पूरा कर देते तो ये 360 हो जाता है एंगल, लेकिन ये सिर्फ अर्धवृत्ताकार है तो इसका मतलब ये क्या है, 180 का होगा, इसका आधा, ठीक है। ये इतना हिस्सा क्या होता है, 180 डिग्री का कोण है। तो यहाँ से यहाँ तक कितना है, यहाँ से यहाँ तक कितना कोण है, ये सारे ऊपर लिखे हुए हैं, ठीक है। जितने भी को जितने भी माप का कोण आपको खींचना, आप इसकी सहायता से ऐसे मान लो आपको फोर्टी डिग्री का खींचना, आप रखोगे, एक बिंदु डिसाइड करोगे या एक लाइन डिसाइड करोगे, उस लाइन पर इसको रखोगे, आपको खींचना है थर्टी डिग्री का, तो ये रहा थर्टी, तो आप यहाँ पर थर्टी डिग्री खींच दोगे। अगर आपको इस साइड नहीं खींचना, इस साइड खींचना है तो आप इधर थर्टी डिग्री, ये रहा, इधर से थर्टी डिग्री खींच दोगे, ये थर्टी डिग्री है, ये भी थर्टी डिग्री है। इस तरीके से हम इसका प्रयोग करते हैं। इनका प्रयोग कोनों को मापने या फिर खींचने में किया जाता है, ठीक है। मान लो आपने ये ऐसे रेखा खींच दी, अब आप जानना चाहते हो कि ये कितना है, तो आप इस रेखा पर क्या करोगे, डी रखोगे। इस डी रखने पर ये जिस पे भी लाइन पर ये मैच करेगा उतने का ये एंगल हो जाएगा, ठीक है। अब बेटा यहाँ पर आपको क्या दिया है, आओ करें। यहाँ पर आपको ये आकृति दी गई है भवन की, आओ मिलकर ढूंढें इस भवन की आकृति में कितने ज्यामितीय उपकरण यूज हुए हैं और आकृतियों का उपयोग किया गया है। तो देखो उपकरण कौन कौन से हैं बेटा इसमें, सबसे पहले तो ये देखो, एक तो ये वाला, इसको क्या बोलते हैं, रूलर, ठीक है। दूसरा बेटा इसमें क्या हुआ है, ये दोनों देखो, इनको बोलते हैं सेट स्क्वायर, ओके, और कौन सा यूज हुआ है बेटा इसमें? डिवाइडर, ठीक है, डिवाइडर। और कौन सा है बेटा? ये चांदा, ठीक है। और आपको इसमें कुछ दिख रहा है? सेट स्क्वायर आपने पढ़ा, रूलर पढ़ा, डिवाइडर पढ़ा, ओके। तो इस तरीके से इनका प्रयोग, और देखो यहाँ पर दिखाया नहीं गया है लेकिन इसको खींचने के लिए बेटा किसका प्रयोग हुआ है? प्रकार का, ओके। उसके बाद बेटा अब आकृति कौन कौन सी बनी है, तो देखो यहाँ पर एक तो ये वाली क्या है बेटा, मैं दूसरे कलर से बताती हूँ। ये आकृति क्या है? वृत्त, ठीक है। और ये जो आकृति खींची है बेटा समांतर रेखाएं खींचने के लिए किया गया है, ये आकृति हमारी क्या है? आयत। और जो ये आकृति है बेटा ये वाली, ये क्या है? त्रिभुज, ठीक है। उसके बाद बेटा आप यहाँ पर देख रहे होंगे ये भी आयत है, ठीक है। और कौन कौन सी आकृति यहाँ पर यूज हुई है बेटा? देखो ये वाली आकृति है, ये क्या है? एक चतुर्भुज है। क्या है ये? चतुर्भुज है, ठीक है। और कौन कौन सी है बेटा यहाँ पर? आप ये वाली देख सकते हो, ये अर्धगोला है, अर्धगोला, ठीक है। तो इसके अलावा भी अगर आपको कोई आकृति इसमें नज़र आती है बेटा तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और अगर आपको ये समझाया हुआ मेरा पसंद आया बेटा दिल से तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बेटा तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.